हेलो नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सबको aim with rv परिवार में। कैसे हो दोस्तों, उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छी तैयारी चल रही होगी। आज इस वीडियो में ग्राम समाज एवं विकास जो lekhpal में यहाँ से 25 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं, जो कि प्रैक्टिस सेट के माध्यम से आप सबको अच्छे अच्छे प्रश्न कराए जा रहे हैं। आज उसी श्रृंखला में अगला प्रैक्टिस सेट जो कि एक नए टॉपिक के साथ पशुपालन एवं पशुगणना से संबंधित महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। मैंने सारे प्रश्न बहुत ही अच्छे लेवल के लिए हैं, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, मुर्गियों में चेचक रोग किससे होता है? वायरस, जीवाणु, प्रोटोजोआ या विषाणु से? तो मुर्गियों में चेचक रोग किससे होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, किससे? विषाणु से होता है। किससे होगा? विषाणु से। भारत में सर्वाधिक मुर्गियाँ कहाँ पाई जाती हैं? तो ऑप्शन कौन सा लगाओगे? तमिलनाडु। क्या बताएंगे? तमिलनाडु। यदि पूछेगा भारत में सर्वाधिक मुर्गियाँ कहाँ पाई जाती हैं तो तमिलनाडु में। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, 100 ग्राम अंडे में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? 12.5%, 11.5%, 13.5% या 15.5%। तो 100 ग्राम अंडे में प्रोटीन की मात्रा कितनी होगी? तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही हो जाएगा, 13.5%। कितनी होगी? 13.5%। मुर्गी के एक अंडे में अस्सी, कितनी? 80 कैलोरी, 80 कैलोरी ऊर्जा मिलती है। मुर्गी के एक अंडे से कितनी कैलोरी? तो पूछेगा 80 कैलोरी ऊर्जा मिलती है। प्रोटीन कितना मिलता है? तो 13.5%। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। मुर्गियों में सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी होती है? रानीखेत, चेचक, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो मुर्गियों में सबसे खतरनाक बीमारी कौन सी होगी? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा, रानीखेत। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, 100 ग्राम अंडे में लगभग कितने प्रतिशत वसा होती है? 13%, 14%, 17% या 18%। तो 100 ग्राम अंडे में लगभग कितने प्रतिशत वसा होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा, 14%। कितनी? 14%। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। भारत में प्रथम पशुगणना कब शुरू की गई थी? 1920, 1925, 1928, 1993।
तो भारत में प्रथम पशुगणना कब शुरू की गई थी? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा। कब शुरू की गई थी? 1920 ईस्वी में। पशुगणना प्रत्येक पाँच वर्षों में की जाती है। कब की जाएगी? तो पशुगणना प्रत्येक पाँच वर्षों में की जाती है। पहली पशुगणना कब शुरू की गई थी? तो 1920 ईस्वी में। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आज़ादी के बाद पहली पशुगणना कब शुरू हुई थी? 1950, 1951, 1955, 1960। तो आज़ादी के बाद पहली पशुगणना कब की गई थी? तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ इक्यावन में। कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। लेकिन पहली पशुगणना पूछेगा कब की गई थी? तो उन्नीस सौ बीस से प्रारंभ की गई थी और आज़ादी के बाद पहली तो उन्नीस सौ इक्यावन। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, पशुगणना दो हज़ार सत्रह की अंतिम रिपोर्ट कब आई? दो हज़ार सत्रह में, दो हज़ार अठारह में, दो हज़ार उन्नीस में या इनमें से कोई नहीं? तो पशुगणना दो हज़ार सत्रह की अंतिम रिपोर्ट दो हज़ार उन्नीस में पेश की गई थी। कब आई थी? उन्नीस में। पशुगणना दो हज़ार उन्नीस ये पहली ऑनलाइन पशुगणना थी। कैसी? प्रथम ऑनलाइन, पहली ऑनलाइन पशुगणना कब आई थी? तो दो हज़ार उन्नीस की पहली। और पूछेगा आ, ए, कौन सी पशुगणना थी? तो ये बीसवीं। कौन सी थी? तो बीसवीं पशुगणना थी। शुरुआत कब से हुई थी? उन्नीस सौ बीस से। पशुगणना की शुरुआत कब से हुई थी भारत में? उन्नीस सौ बीस में। आज़ादी की, आज़ादी का पहले वर्ष में कब से शुरू हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन। आज़ादी के बाद पहली पशुगणना उन्नीस सौ इक्यावन। सबसे पहली पशुगणना उन्नीस सौ बीस में और सबसे पहली ऑनलाइन पशुगणना ये उन्नीस सौ, दो हज़ार उन्नीस की थी। पशु, कौन सी पशुगणना है? तो यह बीसवीं पशुगणना है। कौन सी? बीसवीं पशुगणना है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। दो हज़ार सत्रह, वर्ष दो हज़ार सत्रह की पशुगणना कौन सी पशुगणना थी? मैंने अभी बताया कौन सी पशुगणना थी, तो ये बीसवीं पशुगणना थी। दो हज़ार सत्रह की पशुगणना कौन सी पशुगणना थी? तो यह बीसवीं पशुगणना थी। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। इनमें से कौन गाय की नस्ल है? जर्सी, हरियाणवी, लाल सिंधी यह सभी। तो इनमें से कौन सी गाय की नस्ल है? तो यह सभी, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ये सभी किसकी नस्ल हैं? तो गाय की। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन भैंस की किस्म है? मुर्रा, भदावरी, नागपुरी या सभी। तो इनमें से भैंस की किस्म पूछा गया आपसे कि इसमें से कौन भैंस की किस्म है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ये सभी, मुर्रा, गोदावरी और नागपुरी, ये सभी किसकी किस्में हैं? भैंस की किस्में हैं। भारत में सर्वाधिक पाया जाने वाला पशु पूछेगा कि भारत में सर्वाधिक पाया जाने वाला पशु, तो कौन बताएंगे? गाय। किसे बताया जाएगा? गाय को।
केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान पूछेगा, केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान, तो उत्तर क्या रहेगा? हिसार। कहाँ पाया जाता है? हिसार। और ये कहाँ पड़ेगा? हरियाणा में। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान हिसार, हरियाणा में। भारत में मान्यता प्राप्त भैंसों की कुल कितनी नस्लें पाई जाती हैं? तो कुल कितनी नस्लें हैं? सोलह। कुल कितनी नस्लें पाई जाएंगी? सोलह। सर्वाधिक भैंसों वाला राज्य पूछेगा तो कौन रहेगा? उत्तर प्रदेश। सर्वाधिक भैंसों वाला राज्य उत्तर प्रदेश। दूसरे स्थान पे कौन आता है? तो राजस्थान। दूसरे स्थान पे राजस्थान, पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, भारत अंडे के उत्पादन में विश्व में किस स्थान पर है? पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही हो जाएगा, तीसरी। किस स्थान पे है? तो तीसरे स्थान पे। पशु गणना किन क्षेत्रों में कराई जाती है? ग्रामीण, शहरी, ए और बी दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो पशु गणना किन क्षेत्रों में कराई जाएगी? तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ए और बी दोनों स्थानों पे। अगला क्वेश्चन है, महिला डेयरी योजना किस विभाग के द्वारा लागू की गई थी? दुग्ध विभाग, कल्याण विभाग, युवा कल्याण विभाग, सिंचाई विभाग। तो महिला डेयरी योजना किस विभाग द्वारा? तो ये ऑप्शन ए सही हो जाएगा, दुग्ध विभाग, दुग्ध विकास विभाग द्वारा। किसके द्वारा? दुग्ध विकास विभाग द्वारा। यह कब लागू की गई थी? तो ये लागू की गई थी उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में। कब लागू की गई थी? उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, कामधेनु, कौन सी कामधेनु योजना किससे संबंधित है? धान का उत्पादन बढ़ाने के लिए, दूध का उत्पादन बढ़ाने के लिए, मुर्गी का उत्पादन बढ़ाने के लिए, या इनमें से कोई नहीं। तो कामधेनु योजना ऑप्शन बी सही हो जाएगा, दूध का उत्पादन बढ़ाने के लिए शुरुआत की गई थी। किसका उत्पादन? दूध का। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? श्वेत क्रांति, तो श्वेत क्रांति का संबंध किससे होगा? तो ये होगा दुग्ध उत्पादन से। दुग्ध उत्पादन से। दुग्ध श्वेत क्रांति के जनक कौन है? तो वर्गीस कुरियन। किसे? वर्गीस कुरियन को माना जाता है। ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? तो दूध उत्पादन से। ऑपरेशन, ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? दूध उत्पादन से। यह कितने चरणों में चलाया गया था? तो यह तीन चरणों में चलाया गया था। पहले चरण में कब चलाया गया था? तो उन्नीस सौ सत्तर से अस्सी। दूसरे चरण में कब चलाया गया था? तो अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी से पचासी। और तीसरा चरण उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ छियानवे। इन तीन चरणों में ऑपरेशन फ्लड चलाया गया था। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे।
मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा कब दिया गया? जून 2015, अगस्त 2017, जुलाई 2018, दिसंबर 2019। तो मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा कब दिया गया था? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा, जून 2015 में। कब दिया गया था? जून 2015 में। मत्स्य विभाग की स्थापना की कब की गई थी? तो उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में। मत्स्य विभाग की स्थापना उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में। मत्स्य नीति कब आई थी? तो ये आई थी 2006 में। कब आई थी? 2006 में। मत्स्य विभाग की स्थापना उन्नीस सौ छाछठ, मत्स्य नीति 2006 और मत्स्य पालन को कृषि का दर्जा जून 2015 में दिया गया था। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। उत्तर प्रदेश मत्स्य निगम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अभी मैंने बताया उन्नीस सौ बासठ, चौंसठ, छाछठ या उनहत्तर। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में। कब दी गई थी? उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में। नीली क्रांति का संबंध किससे होगा? नीली क्रांति, नीली क्रांति का संबंध किससे होगा? मत्स्य उत्पादन से। किससे होगा? मत्स्य उत्पादन से। अगला क्वेश्चन है, सिराजी और बसरा किसकी उत्तम प्रजातियां हैं? कबूतर, कछुआ, ऊंट, घोड़ा। तो सिराजी और बसरा ये कबूतर की उत्तम प्रजातियां हैं। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है, पशु गणना 2017 के अनुसार भारत में घोड़ों की संख्या कितनी है? दशमलव तीन चार मिलियन, तीन पाँच मिलियन, चार दशमलव जीरो दो मिलियन या इनमें से कोई नहीं। तो पशु गणना 2017 के अनुसार भारत में घोड़ों की संख्या ऑप्शन ए पॉइंट तीन चार मिलियन है। कितनी है? पॉइंट तीन चार मिलियन। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, पशु गणना 2017 के अनुसार भेड़ों की संख्या में प्रथम राज्य है तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, कर्नाटक। पशु गणना 2017 के अनुसार भेड़ों की संख्या में पहला राज्य कौन सा है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा। कौन सा है? तेलंगाना। पहला राज्य तेलंगाना। दूसरे स्थान पे कौन है? तो दूसरे स्थान पे आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश दूसरे स्थान पे है और कर्नाटक ये तीसरे स्थान पे है। तीसरे स्थान पे कर्नाटक और राजस्थान ये चौथे स्थान पे है। राजस्थान चौथे स्थान पे है। अगला क्वेश्चन है, पशु गणना 2019 के अनुसार देश में भैंसों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा, 109.85 मिलियन। कितनी है? एक सौ नौ दशमलव आठ पाँच मिलियन। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। भैंसों की भैंसों की संख्या में भैंसों की संख्या में पहला स्थान पूछेगा किस राज्य का है, तो किस स्थान का होगा? उत्तर प्रदेश का। किसका होगा? उत्तर प्रदेश का। दूसरा स्थान किसका है? दूसरा स्थान है राजस्थान का। किसका है? राजस्थान का। और तीसरे स्थान पे पूछेगा तो तीसरे स्थान पे कौन हो जाएगा? गुजरात।
कौन होगा? गुजरात। पहले स्थान पे उत्तर प्रदेश, दूसरे स्थान पे राजस्थान, तीसरे स्थान पे गुजरात हो जाएगा। भारत में सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन किससे होता है? भैंसों से होता है। किससे? भैंसों से। लगभग कितना योगदान है? तो बावन परसेंट। कितना योगदान है? बावन। और गाय के दूध का उत्पादन में कितना योगदान है? तो पैंतालीस परसेंट। बकरी का कितना है? तो तीन परसेंट। दूध उत्पादन में, भारत में दूध उत्पादन में भैंसों का योगदान बावन परसेंट है, गाय का पैंतालीस परसेंट है और बकरी का तीन परसेंट है। भैंसों की संख्या में पहला स्थान किसका है? उत्तर प्रदेश का, दूसरा राजस्थान का, तीसरा गुजरात का। तो कैसा लगा आज का सेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।